इस वीडियो में हम एक बहुत ही इंटरेस्टिंग मेथड के बारे में बात करेंगे। एक वो तरीका जिस तरीके से हम इस इक्वेशन, इस पॉलिनोमियल या Quadratic Equation के रूट्स को या वैल्यूज़ को, हम हम बोल सकते हैं रूट्स हो सकता है या फैक्टर्स हो सकते हैं, हम उसको बहुत इजीली निकाल सकते हैं, बहुत आसानी से निकाल सकते हैं और बिना मिडिल टर्म स्प्लिट करके निकाल सकते हैं। तो पहले ये देखेंगे हम कि स्प्लिट हम कैसे करते हैं मिडिल टर्म को। हमारे पास में ये एक मिडिल टर्म है ट्वेल्व, हम ट्वेल्व को दो पार्ट में स्प्लिट करते हैं, हम इसको दो पार्ट में ब्रेक करेंगे। किस तरीके से ब्रेक करेंगे? एक हमें ऐसे दो नंबर चाहिए जिन नंबर्स को ऐड करके, दो नंबर्स को ऐड करके ट्वेल्व वैल्यू आनी चाहिए और मल्टीप्लाई करके थर्टी फाइव। मीन्स आप गैस कर सकते हैं, सोच सकते हैं आप कि फाइव और सेवन वो दो नंबर्स हैं, मीन्स फाइव प्लस सेवन करेंगे तो ट्वेल्व आ जाएगा और फाइव इंटू सेवन करेंगे तो आपके पास में थर्टी फाइव आ जाएगा। वो दो नंबर्स हैं। तो अब आप ये बोल सकते हैं कि ये जो एक Quadratic Equation या क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल गिवन है, इस Quadratic Equation या पॉलिनोमियल के दो फैक्टर्स हो सकते हैं। फैक्टर्स क्या क्या होंगे हम इसको इस तरीके से नोट डाउन कर सकते हैं। यहाँ पे ये जो वैल्यू बन के आएगी हमारे पास में, we can rewrite is at x plus five and x plus seven. अब यदि हमें इसके लिए जीरो निकालने हैं या रूट्स निकालने हैं तो हम इसको इक्वल टू जीरो पुट करते हैं। बोलेंगे यहाँ से कि x की वैल्यू माइनस फाइव आएगी और x की वैल्यू माइनस सेवन बनेगी। तो हमें यहाँ पे इस मेथड में आपको गैस करना पड़ेगा। देखो जैसे एक ही नंबर लिखा हुआ है, सॉरी एक ही इक्वेशन लिखी हुई है, आपको यहाँ पे फिर से गैस करना है ऐसे दो नंबर जिनको ऐड करेंगे, ऐड करने पे माइनस टेन आना चाहिए, मल्टीप्लाई करने पे ट्वेंटी वन। आप बोलेंगे minus seven and minus three वो दो नंबर हैं जिनको ऐड करने पे माइनस टेन आएगा और मल्टीप्लाई करने पे ट्वेंटी वन आएगा। ठीक है, देखो एक ही नंबर लिखा हुआ है, यहाँ पे आपको ये बताना है कि थर्टी मतलब ऐड करने पे थर्टी आना चाहिए और, और मल्टीप्लाई करने पे टू वन सिक्स आना चाहिए। मीन्स आपके पास में अठारह और बारह वो नंबर आएंगे जिनको आप ऐड करोगे तो तीस आएगा और यहाँ पे मल्टीप्लाई करेंगे तो टू वन सिक्स आएगा। ठीक है, आगे चलो, देखो ये यहाँ पे सिक्सटी वो दो नंबर पता करने हैं हमें जिनको मल्टीप्लाई करेंगे तो एट नाइन नाइन आना चाहिए और ऐड करने पे सिक्सटी। इसका मतलब एक नंबर बन के आएगा थर्टी वन और ट्वेंटी नाइन, ऐड करेंगे सिक्सटी आएगा। बट हम कैसे बता रहे हैं, हम मिडिल टर्म को स्प्लिट करते हैं और हम गैस करने की कोशिश करते हैं। पहले फैक्टर्स निकालेंगे उसके, फिर हम उसके पेयर बनाएंगे और पेयर बनाने में हम गैस करेंगे। लेकिन मैं आपको यहाँ पे एक नया मेथड बताता हूँ। वो मेथड हो सकता है आपको पता हो, हो सकता है आपको ना पता हो, लेकिन बहुत ही इंटरेस्टिंग मेथड है। हमें मिडिल टर्म स्प्लिट करने की रिक्वायरमेंट ही नहीं है। देखेंगे इसको, यदि हमें फैक्टर्स निकालने हैं, यदि हमें फैक्टर्स, देखो ये इसके फैक्टर्स हैं और ये इसके सॉल्यूशंस हैं या रूट्स हैं। यदि हमें सॉल्यूशंस निकालने हैं तो हम जो सम दे रखा है हमें, जो हमारा मिडिल टर्म है उसको माइनस करेंगे, और यदि हमें सिर्फ फैक्टर्स निकालने हैं तो जो हमारा मिडिल टर्म है उसको हम जैसा है सेम साइन लेंगे, इसको अपोजिट साइन करेंगे, सम को हम अपोजिट साइन करेंगे, अपोजिट साइन करेंगे यदि हमें यदि हमें सॉल्यूशन निकालने हैं, और सेम साइन रखेंगे यदि हमें फैक्टर्स निकालने हैं। आप समझ जाएंगे, मैं आपको दो तीन सवाल कराऊंगा इसमें आप समझ जाएंगे कि मैं आपको क्या बताने की कोशिश कर रहा हूँ, ठीक है। हाँ जी, अब देखेंगे पहले यहाँ पे वो दो नंबर्स, वो दो नंबर्स आएंगे कैसे। हम ये बोल सकते हैं कि वो जो दोनों नंबर्स आएंगे, वैसे आपको पता है यहाँ पे सेवन और फाइव, इसके जो आंसर है वो सेवन और फाइव है, ये फैक्टर्स हैं, और इसका जो आपके पास में जो रूट्स हैं वो माइनस सेवन माइनस फाइव है, ठीक है। हम, मैं आपको मैं बताऊंगा कि रूट्स निकालने हैं। रूट्स निकालने का मतलब है हम इसके सम को माइनस करेंगे, सम का सम हो गया माइनस ट्वेल्व, ठीक है। आप दोनों को ऐड करोगे माइनस माइनस में तो वैल्यू बन के आएगी माइनस ट्वेल्व। आप सम को हाफ करिए, सम को हाफ करेंगे इसका मतलब बाई टू करेंगे, नंबर बन के आएगा सिक्स, माइनस सिक्स। <clears throat> एक ध्यान देने वाली बात यह है कि जो माइनस सिक्स है आपके पास में, माइनस सेवन को नंबर लाइन पर ड्रॉ करिए, this is minus seven and here minus five, in between एक नंबर बन के आएगा माइनस सिक्स, माइनस सिक्स दोनों रूट से, दोनों वैल्यू से, माइनस सेवन से और माइनस फाइव से इक्वल डिस्टेंस पे वन एंड वन वैल्यू है, this is one value and this is one value, दोनों वैल्यूज इक्वल हैं आपके पास में। इसका मतलब है जो सम का हाफ है, जो सम का हाफ है मीन्स जो भी सम का हाफ है, जैसे ट्वेल्व है, ट्वेल्व का हाफ सिक्स, सिक्स उसका मिडिल टर्म बन के आएगा, सिक्स, सिक्स उसका एक मिड पॉइंट बन के आएगा। अब मैं ये कह सकता हूं कि हम एक फैक्टर मानेंगे, हम एक ऐसा नंबर मानेंगे जो कि इक्वल है, जैसे, जैसे अभी हमने यहाँ लिखा था six minus six minus seven और माइनस फाइव, मैं मान लेता हूं कि ये वैल्यू के है तो ये वैल्यू माइनस के बन के आएगी हमारे पास में, इक्वल डिस्टेंस, इक्वल डिस्टेंस होगा तो हम इसको हमेशा क्या करने वाले हैं, हम इस मेथड में हम सबसे पहले यहाँ पे सम को हाफ करेंगे, हाफ करने के बाद में सम का हाफ आ गया माइनस सिक्स। अब दो, दो वैल्यू आएंगे हमारे पास, तो हम बोलेंगे माइनस सिक्स प्लस के कर लेंगे, एक वैल्यू ये बन के आएगी और एक माइनस सिक्स माइनस के, एक वैल्यू ये बन के आएगी। दो रूट्स हो गए, दो फैक्टर्स हो गए इसके। अब इन दोनों का जो मल्टीप्लिकेशन होता है, जो टर्म यहाँ पे यदि ए गिवन है, यदि यहाँ पे तो ए की वैल्यू वन है, this is one, a given है, इन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो आपको पता होता है कि जो मल्टीप्लिकेशन होता है वो मल्टीप्लिकेशन ए इंटू सी होता है, और 35 इंटू वन मीन्स हम इन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो वो 35 के इक्वल ही आने वाला है, ठीक है। तो मैं लिखेंगे इसको minus six minus six plus k and here minus six minus k is equal to thirty five.
ये आसानी से सॉल्व कर सकते हैं आप इसको, क्यों? क्योंकि ऑलवेज हमेशा इस वाली फॉर्म में ये जो फॉर्म बन के आएगी, अब आपको उसको मल्टीप्लाई करना, सॉल्व करना है, ठीक है, और के की वैल्यू पता करनी है। आप इसको देखेंगे तो ये वैल्यू हमेशा बन के आएगी ए माइनस के और ए प्लस के, जिसका solution a square minus k square होगा। देखो माइनस सिक्स का स्क्वायर, आप बोलेंगे माइनस सिक्स का square thirty six, thirty six minus k square is equal to thirty five. Rearrange करेंगे, रीअरेंज करने में थर्टी फाइव आगे जाएगा, के स्क्वायर आएगा, हम बोलेंगे thirty six minus thirty five is equal to k square and here one is equal to k square which is k की वैल्यू बन के आएगी प्लस माइनस वन। के की वैल्यू प्लस माइनस वन है। अब आपको के की वैल्यू केवल एक माननी है, क्यों? क्योंकि ऑलरेडी आप एक बार प्लस और माइनस कर चुके हैं, इसका मतलब के को या तो प्लस मान लो या माइनस मान लो, आपका आंसर सेम बन के आएगा। अब आप देखो यहाँ पे आपको पहले से पता था कि आपका इसमें जो आंसर बन के आने वाला है वो आंसर होगा आपके लिए minus seven and minus five. लेकिन हमने क्या निकाला है, हमने के निकाला है वन, तो minus six, minus six plus one which is minus five and minus six minus one which is minus. अब आपको मिडिल टर्म स्प्लिट ही नहीं करना पड़ा। एक मेथड है जो कि एक प्रोफेसर है, उन्होंने बताया है इसको डिटेल में, ठीक है। लेकिन आपको हमें सीखना है क्योंकि ये हमारे लिए बहुत यूजफुल है, ये उन क्वेश्चंस में बहुत यूजफुल होगा हमारे लिए जहाँ पे हम फैक्टर सोच ही नहीं पाएंगे। आप देखो बहुत आसान है, देखो हमें फैक्टर सोचने पड़ेंगे कि तीस के हम क्या फैक्टर करें जिसका मल्टीप्लीकेशन टू वन सिक्स है। तो चलो पहले हम इसको ट्राई करते हैं, हम तीस के ऐसे क्या फैक्टर करें जिसके मल्टीप्लीकेशन में आए। देखो ठीक है, तो ऐसा मान लेते हैं हमें से पता है कि जो फैक्टर्स आने वाले हैं वो अठारह और बारह आएंगे। सम को देखेंगे, सम कितना है थर्टी, सम का हाफ करेंगे, सम दे रखा है हमें थर्टी, मीन्स जो मिडिल टर्म है, मिडिल टर्म को हम हाफ करेंगे तो क्या बनेगा thirty by two which is fifteen. आपको फैक्टर निकालने हैं तो पॉजिटिव रखिए, फैक्टर नहीं निकालने हैं इसका मतलब यदि आपको रूट्स निकालने हैं तो रूट्स में केवल जो वैल्यू बन के आएगी ना उसमें केवल माइनस लगाना पड़ेगा आपको, इतना अंतर आएगा। हमने ये निकाल लिया फिफ्टीन। अब आपके लिए दो वैल्यूज बन के आएंगी, एक वैल्यू फिफ्टीन प्लस के मानेंगे और एक वैल्यू को हम फिफ्टीन माइनस के मानेंगे। के वो इक्वल डिस्टेंस है हमारे पास में, वो, वो जो फिफ्टीन है वो, वो फिफ्टीन उन दोनों नंबर्स का मिडिल टर्म आने वाला है, वो नंबर बीच में आने वाला है। तो एक नंबर फिफ्टीन से बड़ा आएगा, एक नंबर फिफ्टीन से छोटा आएगा, क्यों? क्योंकि दोनों को ऐड करके थर्टी आने वाला है, ठीक है। और इन दोनों का मल्टीप्लीकेशन टू वन सिक्स के बराबर होगा। यदि यहाँ पे मानो फोर होता तो हम four into two one six करते, लेकिन अभी केवल यहाँ पे वैल्यू वन है तो उसको पुट करेंगे one into two one six mean equal to two one six. Fifteen का स्क्वायर करेंगे, आप बोलेंगे फिफ्टीन का स्क्वायर कितना आएगा, टू टू फाइव आएगा, minus k square equal to two one six.
आसानी इसलिए हो रही है इस मेथड को सॉल्व करने में क्योंकि ये ऑलवेज हमारे पास में A square minus B square की फॉर्म बन के आएगा और जो इक्वेशन बन के आएगी ना हमारे पास यहाँ पे, यहाँ पे केवल के स्क्वायर आएगा, मीन्स आपको केवल के की वैल्यू पता करनी होगी और के की वैल्यू पता करने के बाद आपको एक बार माइनस करेंगे, एक बार प्लस कर लेंगे, आप सीधे आंसर पे पहुंच जाएंगे। अब आपको टू वन सिक्स के फैक्टर्स नहीं करने पड़ रहे हैं, ठीक है। तो ये बन के आएगा टू टू फाइव, ये नंबर आएगा इधर two one six is equal to आगे जाएगा के स्क्वायर, हम बोलेंगे यहाँ से के स्क्वायर की वैल्यू बन के आएगी नाइन एंड के की वैल्यू बन के आएगी प्लस माइनस थ्री। और आपके आप देखो आपके जो फैक्टर्स बन के आएंगे, जो फैक्टर्स होंगे हमारे पास में, हम बोलेंगे यहाँ पे fifteen, fifteen plus three equal to eighteen and fifteen minus three equal to, आप देखो ये वैल्यू आ रही है। आप बोल सकते हैं इसके रूट, इसके रूट बताने तो आपको केवल इसको अपोजिट करना पड़ेगा। इसके जब हम बोलेंगे रूट्स आएंगे, रूट्स की वैल्यू आएगी माइनस एटीन और माइनस ये रूट्स आएंगे। अब आपको इसके फैक्टर नहीं करने पड़े, आपको गैस नहीं करना पड़ा, आपको सोचना नहीं पड़ा कि अच्छा कौन कौन से नंबर हो सकते हैं, ठीक है। समझ में आया, इंटरेस्टिंग लगा? ये देखो आप एक बार, आपको एट नाइन नाइन के फैक्टर्स करने, वैसे इसका आंसर आने वाला है थर्टी वन एंड ट्वेंटी नाइन। हमें एट नाइन नाइन के फैक्टर्स करने हैं उस तरीके से कि जिनको दो नंबर्स को ऐड करके सिक्सटी आए। फैक्टर करने सोचने तो हम इसको पहले डिवाइड करेंगे, स्टार्ट करेंगे, बहुत बड़ा मेथड जाता है, लेकिन बहुत आसानी क्या हम बोल सकते हैं सम। सम का मतलब middle term, middle term is sixty with sign, sixty, sixty by two करेंगे, टू करेंगे, वैल्यू बन के आएगा हमारे पास में थर्टी। अब थर्टी वो नंबर है जो हमारे पास में मिडिल में आएगा, थर्टी से एक, एक नंबर बड़ा आएगा, एक नंबर छोटा आएगा, तो हम बोलेंगे थर्टी प्लस के, थर्टी प्लस के मानेंगे और हम एक थर्टी माइनस के मानेंगे और इन दोनों का मल्टीप्लीकेशन एट नाइन नाइन के इक्वल आएगा। इसको हम लिखेंगे एट नाइन नाइन, हम इसको सॉल्व करेंगे, then this is nine hundred minus K square equal to eight nine nine. Rebalance करेंगे, nine hundred minus eight nine nine equal to K square which is one equal to K square, और के की दो वैल्यू बन के आएंगी प्लस माइनस वन। हम ऑलरेडी यहाँ पे एक बार प्लस कर चुके हैं, एक बार माइनस कर चुके हैं, ठीक है। अब के की वैल्यू हम पुट करेंगे one, thirty plus one equal to thirty one and thirty minus one equal to twenty nine. तरीके से आसानी से सॉल्व कर सकते हैं। This is the new method to solve quadratic equation. Quadratic equation के रूट्स, फैक्टर्स, सॉल्यूशंस निकालने का एक बहुत ही आसान तरीका है और ये बहुत ही यूजफुल है। ये tenth class, eleventh, twelfth class, I T JEE, इन एग्जाम्स में यदि आपको सिर्फ रूट्स फाइंड आउट करने हैं, देखो यदि हम इस मेथड को अप्लाई करेंगे बोर्ड में तो बोर्ड में नंबर नहीं मिलेंगे, लेकिन हम यदि इस, इस मेथड को केवल आई I T JEE में इलेवन ट्वेल्थ क्लास में यदि हम केवल एमसीक्यू में सॉल्व कर सकते हैं तो हमें प्रॉपर नंबर्स मिलेंगे उसके ऊपर। और ये बहुत ही यूजफुल है आपके एसएससी सीजीएल एग्जाम्स के लिए।
बैंक के एग्जाम्स के लिए, जिनमें हमें केवल ऑप्शंस टिक करने होते हैं, तो आसानी से कर सकते हैं। चलो आगे देखते हैं, क्या ये मेथड उन क्वेश्चन के लिए भी वैलिड है जहां पे एक नंबर बन गया? ये आप कर सकते हैं आसानी से। वैसे हाँ, ये ये मैंने एक क्वेश्चन इसलिए लिया है कि इसकी जो आंसर है वो फाइव एंड फाइव बन के आएगा, मतलब एक की वैल्यू जीरो आनी चाहिए। चेक करेंगे, ठीक है, चेक कर लेते हैं। देखो सम कितना बन गया हमारे पास में, सम कितना दे रखा है, सम दे रखा है टेन, टेन का हाफ करेंगे तो टेन बाई टू करेंगे विच इज फाइव, मीन्स हमारे पास में दो नंबर बन के आएंगे, एक बनेगा फाइव प्लस के और एक नंबर बनेगा five minus k is equal to multiplication twenty five, twenty five twenty five लिखेंगे जी, ये बन के आएगा twenty five minus k square is equal to twenty five, देखो will be cancel out, then k की value zero, will zero and it k five plus k means five plus zero, ये भी फाइव आएगा और फाइव माइनस जीरो ये भी आपके पास, क्योंकि परफेक्ट स्क्वायर है। ठीक है, समझ आया, ऐसे कर सकते हैं। चलो हम इसमें कुछ ऐसी चीज देखेंगे, कुछ कुछ ऐसा ट्राई करते हैं जहां पे ऐसे कुछ वैल्यू बन के आए, एक्स स्क्वायर को मल्टीप्लाई करा जा रहा हो। अच्छा कर लेते हैं कि क्या ये मेथड हम भी वैलिड है। ठीक है, सेम मेथड करेंगे हम, अभी इसको डिवाइड नहीं करेंगे। जनरली हम क्या सीखते हैं कि जो आपको नंबर गिवन है उसको कॉमन ले लेते हैं, हम इसको कॉमन लेके बाहर लेके आएंगे, ये बनेगा x square plus five upon three. नहीं, यहाँ पे अभी भी हम सम की बात करेंगे। अब हम यहाँ करेंगे जो सम हमारे पास बन के आएगा वो सम बन के आएगा टेन, सॉरी फाइव है, सम बन के आएगा फाइव। हाँ, आपको एक एक कंफ्यूजन और दूर होगा इस इस क्वेश्चन में कि दिस इज ऑड नंबर. अब तक मैंने जितने क्वेश्चन आपको बताए हैं, जितने एग्जाम्पल लेने को, एक इवन नंबर है, आप टू से डिवाइड कर रहे हैं, एक एक नंबर बन के आ रहा है विच इज फाइव, एक परफेक्ट इंटीजर बन के आ रहा है। लेकिन यहाँ पे आपके पास में फाइव है, फाइव बाई टू करेंगे तो two point five, two point five नहीं लिखेंगे, नंबर बन के आएगा हमारे पास five by two plus k and five by two minus k. Multiplication, इन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे विद साइन, मल्टीप्लाई करेंगे, साइन दे रखा है, विद साइन चेक करेंगे तो हम बोलेंगे five by two plus k and five by two minus k is equal to multiply करेंगे three into three into minus twenty eight, ये बनेगा आपको ऐसा माइनस एट्टी फोर। ठीक है, हाँ जी, इसको सॉल्व करेंगे which is again a square minus b square, इसलिए आसानी से सॉल्व कर पा रहे क्योंकि ये यहाँ पे जो मिडिल टर्म था ना हमारा वो हट गया। Again this is twenty five by four minus k square is equal to minus eighty four. हम इसको रिबैलेंस करेंगे, नंबर बन के आएगा हमारे पास में ट्वेंटी फाइव अपॉन फोर, ये आएगा इधर plus eighty four is equal to k square. हम यहाँ पे एलसीएम लेंगे विच इज ये बनेगा हमारे पास में ट्वेंटी फाइव प्लस फोर एलसीएम ले लिया हमने, ये बनेगा four, four into four sixteen और थर्टी टू एंड वन।
Thirty three is equal to k square और इनको ऐड करेंगे तो ये बनेगा आएगा three three sixty one three sixty one upon four is equal to k square और ये नाइनटीन का स्क्वायर है। इसका मतलब के की वैल्यू बन के आएगी हमारे पास में here k is nineteen by two ठीक है? अब हम इसको यहाँ पुट करेंगे एक बार तो हम इस जो दो नंबर बन के आएँगे हमारे पास में, मैं यहाँ लिख देता हूँ इसको, दो नंबर्स बनेंगे हमारे पास में five by two plus nineteen by two number बन के आएगा which is twenty four twenty four sorry ये नंबर बनेगा हमारे पास में twenty four by two twenty four by two equal to twelve twelve answer नहीं है अभी, ये यहाँ बोलेंगे five by two minus nineteen by four हम इसको लेंगे तो ये बन के आएगा हमारे पास में टू एलसीएम लेंगे five minus nineteen five minus nineteen which हमारे पास में फोर्टीन बनेगा minus fourteen by two which is minus seven ये। But twelve and minus seven answer नहीं है। एक बार ध्यान दे सकते हो, आप इन दोनों को मल्टीप्लाई करोगे तो माइनस एट्टी फोर आएगा। This is minus eighty four but और आंसर फाइनल आंसर हम इस ए से डिवाइड करेंगे। जो कोफिशिएंट आपके पास में है एक्स स्क्वायर उससे डिवाइड करेंगे। हम ट्वेल्व को डिवाइड करेंगे, जो जो फाइनल आंसर बनेगा final answer twelve upon three which is four and minus seven upon three ये हमारा final answer four and minus seven by three ये आपके पास में इसके, ये नंबर बनेंगे इसके फैक्टर्स और रूट्स बताने तो केवल साइन अपोजिट करना, इसलिए माइनस हो जाएगा, ये प्लस हो जाएगा। इतने आसानी से कर सकते ठीक है? चलो, क्या ये इस तरीके के नंबर्स के लिए भी वैलिड है? जैसे हमारे पास में एक इरेशनल नंबर है, क्या इन नंबर्स के लिए भी वैलिड है? चेक कर लेते हैं। भाई, यदि एक मेथड है तो सबके लिए सबके लिए वैलिड होगा। अगेन अब देखो, आपके पास में एक मिडिल टर्म है, सम कितना दे रखा है हमें? The sum is this sum हमें दे रखा है माइनस टू रूट सिक्स ठीक है? हम इसको पहले टू से डिवाइड करेंगे तो क्या बनेगा? नंबर बनेगा minus root six plus k मानेंगे and minus root six minus k मानेंगे। इनको मल्टीप्लाई करके क्या आना चाहिए? टू इंटू थ्री नंबर आना चाहिए टू इंटू थ्री। हम यहाँ से के निकालेंगे, नंबर बन के आएगा, लेकिन फाइनल जो आंसर आएगा तो थ्री से डिवाइड करेंगे कि एक्स स्क्वायर का जो जो कोफिशिएंट है वो ए है, ठीक है? तो हम इसको बोलेंगे, देखो बहुत इजी है, माइनस रूट सिक्स का square minus k square is equal to six, ये बन गया गया हमारे पास में six minus k square is equal to six, ये कट गया, के की वैल्यू ज़ीरो, के की वैल्यू बनेगी ज़ीरो। इसका मतलब हमारे पास में दो नंबर्स बन के आएँगे, minus root six and minus root six. तो हम इन दोनों को ऐड करेंगे तो देखो माइनस टू रूट सिक्स आ जाएगा। फिर जब हम सम करेंगे इनका, सम करेंगे इनका तो क्या क्या बन के आएगा, माइनस टू रूट सिक्स बन के आएगा। मल्टीप्लाई करेंगे, जब इनको मल्टीप्लाई करेंगे इनको मल्टीप्लाई तो हम बोलेंगे minus root six into minus root six which is six, थ्री इंटू टू। क्या ये नंबर्स हमारे पास में? नो, हम इसको रूट्स निकालने के लिए थ्री से डिवाइड करेंगे, इनको डिवाइड करेंगे थ्री से, तो जो नंबर बन के आएगा हमारे पास में विच इज माइनस रूट, जो रूट्स बनेंगे हमारे पास में रूट्स उनके आएंगे minus root six upon three and minus root six upon, इस तरीके से सॉल्व समझ आया कि हम सॉल्व कर सकते हैं। ठीक है, आई होप कि आपको ये समझ में आया होगा। यदि आपको समझ में आया है और आपको ये नया मेथड लगा है तो आप इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए। Thank you so much.